हेलो गाइस तो इस पार्ट में संज्ञान का फ्रेंड उसे जाजो को पटाने के लिए टिप्स दिया था। तो वो उसकी बात मानकर जाजो के रूम में सवार लेने जाता है। ये बहाना बनाकर कि उसके रूम का सवार खराब हो गया है और जाजा उसे सवार यूज़ करने के लिए दे देती है। संज्ञान जैसे ही सवार लेने जाता है, जाजा उसे इमेजिन करके नर्वस हो रही थी और फिर वो अपने आप को कंट्रोल करती है। तभी वहाँ पर संज्ञान सवार लेकर आ जाता है और वो जाजा को सेड्यूस करने लगता है क्योंकि उसके फ्रेंड ने उसे यही एडवाइस दिया था कि वो अपने मस्कुलर बॉडी से जाजा को इम्प्रेस करके पटा ले। और फिर वो फ्लर्ट करते हुए पूछता है कि मैं कैसा दिख रहा हूँ। वो उसे देखकर थोड़ी बहुत इम्प्रेस तो हो जाती है, पर कहने लगती है, तुम इतने भी अच्छे नहीं दिख रहे, मेरे ऑनलाइन बॉयफ्रेंड तुमसे ज़्यादा हैंडसम दिखता है, उसके सिक्स पैक्स हैं। तो वो पूछता है, क्या तुमने उसे देखा है? तो जाजा मना कर देती है और फिर संज्ञान उसके क्लोज आकर कहता है, ठीक है मैं गिव अप करता हूँ, तुम्हारा ऑनलाइन बॉयफ्रेंड ही ज़्यादा हैंडसम है। और वो आज उसे रूडली बात करने के लिए माफ़ी माँगता है और पूछता है कि क्या तुम गुस्सा हो? वो कहती है, मैं गुस्सा नहीं हूँ। तो संज्ञान कहता है, तो फिर मुझसे प्रॉमिस करो कि जब मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूँगा तो तुम ड्रिंक नहीं करोगी। वो पूछती है कि क्यों? तो वो बताता है कि मैं तुम्हारी परवाह करता हूँ। ये सुनते ही वो उसे ये कहकर वहाँ से जाने के लिए कहती है कि अभी उसे सोना है। वो गुड नाइट कहकर वहाँ से चला जाता है। नेक्स्ट दिन में दोनों ही सो रहे थे, पर किसी को नींद नहीं आ रही थी और जाओ को संज्ञान की कही हुई बात याद आ रही थी। नेक्स्ट डे संज्ञान कुछ इस तरीके का ड्रेसअप हो रहा था जिसे देखकर जाजो हैरान हो रही थी। वो पूछता है कि क्या ये आउटफिट अच्छा नहीं लग रहा है? तो वो अच्छा लग रहा है कहती है। और फिर संज्ञान जैसे ही ऑफ़िस जाता है तो एम्प्लॉइज उसके न्यू लुक को देखकर तारीफ़ करने लगते हैं कि बॉस आज कितने हैंडसम लग रहे हैं। पर जाजो को तो वो कोई हैंडसम नहीं लग रहा था। उसकी फ्रेंड कहती है, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि बॉस तुम्हें ऐसा सेड्यूस करने के लिए ऐसा ड्रेसअप कराए हैं। वो उसे चुप कराती है कि ये क्या नॉनसेंस बातें कर रही हो, ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? फ्रेंड पूछती है, तुम दोनों लास्ट नाइट घर वापस जाने के बाद क्या किया? जाजो बताती है कि हमारा अच्छा खासा आर्गुमेंट हो गया। ये सुनकर वो कहती है, तुम्हारे अंदर तो बहुत गट्स हैं जो तुम बॉस के साथ आर्गुमेंट कर रही हो, तुम बहुत ब्रेव हो। तो वो उसे बात करने को मना करके काम करने के लिए कहकर वहाँ से चली जाती है। तभी संज्ञान आकर जैकिंग को इन्फॉर्म करता है कि थोड़ी देर बाद मीटिंग होने वाला है और फिर वो जाजो के पास जाकर उसे सेड्यूस करते हुए मीटिंग की फ़ाइल माँगता है। तो वो जल्दी से उसे फ़ाइल दे देती है और एक्सक्यूज बनाकर वहाँ से चली जाती है। तो वो भी स्माइल करते हुए वहाँ से चला जाता है और अपना फोन वहीं पर भूल जाता है। वही जाजो अपने ऑनलाइन बॉयफ्रेंड को मैसेज कर रही थी कि लगता है बॉस के हाथ में मेरे लिए कुछ है, वो बहुत क्लिंजी हो रहे हैं। दूसरी साइड संज्ञान मीटिंग में जाजो को नहीं देखकर जैकिंग को उसके बारे में पूछता है। वो बताती है कि जाजो बाथरूम गई है, वो आती ही होगी। तभी संज्ञान नोटिस करता है कि उसका फोन उसके पास नहीं है और वो जैकिंग को ऑफ़िस से अपना फोन लाने के लिए कहता है। वो जैसे ही ऑफ़िस से उसका फोन ला रही थी तभी जाजो उसे मिलने के लिए मैसेज कर रही थी और ये मैसेज जैकिंग देख लेती है और उसे पता चल जाता है कि जाजो की ऑनलाइन डेट कोई और नहीं बल्कि उनका बॉस ही है और वो जाजो को बताने का डिसाइड करती है और फिर वो वापस मीटिंग रूम में चली जाती है। थोड़ी देर बाद जाजो भी मीटिंग अटेंड करने आती है और फिर उनका मीटिंग स्टार्ट होता है। जैसे ही मीटिंग खत्म होता है जैकिंग जाजो को बताने वाली थी कि उसका ऑनलाइन डेट कौन है, पर तभी जाजो को पता चलता है कि उसकी मॉम बेहोश हो गई थी और वो हॉस्पिटल में है। ये जानने के बाद वो दोनों हॉस्पिटल जा रहे थे। तभी संज्ञान उन्हें देख लेता है और पूछता है कि क्या हुआ।
जैकिंग बताती है कि इसकी मॉम हॉस्पिटल में है, तो वो उसका हाथ पकड़ कर कहता है कि मैं इसे ले जाता हूँ और जैकिंग बस उन्हें जाते हुए देखती रह जाती है। नेक्स्ट दिन हॉस्पिटल में दिखा जाता जाजो अपनी मॉम से मिलती है और पूछती है कि आपको क्या हुआ था, तो वो बताती है कि कुछ नहीं, बस थोड़ा ब्लड शुगर लेवल लो हो गया था। तो वो सोचती है सडनली ऐसा कैसे हो गया, और वो डॉक्टर से अपने मॉम के बारे में पूछती है। वो सच बताने वाला था पर मॉम उसे रोक देती है और उसे वहाँ से जाने के लिए कहती है कि मैं अपने बेटी से बात कर लूंगी। पर जाओ डॉक्टर को रोक कर पूछती है कि मेरी मॉम को क्या हुआ, तो बता देता है कि उन्हें लंग कैंसर है। ये सुनकर जाजो वरीड हो जाती है और अपनी मॉम से पूछती है कि आपने मुझे पहले बताया क्यों नहीं। वो कहती है मैं अगर तुम्हें पहले बता देती तो तुम वरीड हो जाती और मैं ये नहीं चाहती थी, और वैसे भी मैं ठीक हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ। फिर भी वो बहुत वरीड हो रही थी। तो संज्ञान उससे कहता है कि मैंने पहले ही एक फेमस डॉक्टर से बात कर ली है, अभी वो अब्रॉड में है, जब वो सिटी वापस आएगा तो हम आंटी की ट्रीटमेंट उससे करवा लेंगे। ये सुनकर वो खुश हो जाती है, क्या सच में मेरी मॉम ठीक हो जाएगी। इतने में जैकिंग भी वरीड होते हुए वहाँ पर आ जाती है, तो जाजा उसे हक करके रोने लगती है। तो मॉम कहती है इसलिए मैं तुम्हें पहले नहीं बता रही थी, देखो तो इसे कैसे रो रही है, मैं अभी ठीक हूँ। तभी संज्ञान जाजा को कहता है कि तुम यहाँ रहकर आंटी की केयर करो, हम दोनों जाकर डॉक्टर से बात करते हैं, कहीं कोई और टेस्ट की जरूरत तो नहीं। जाजा मान जाती है और अपनी मॉम से बातें करने लगती है। तो वो कहती है पहले मैंने तुम्हें मैरिज के लिए फोर्स किया था, क्या तुम मुझ पर गुस्सा हो? वो मना करते हुए कहती है कि मुझे पता है आप मेरे अच्छे के बारे में सोच रहे थे। और फिर मॉम अपनी डेथ की बातें करने लगती है कि अगर मैं चली गई तो तुम अकेली हो जाओगी, पर वो उन्हें ऐसी बातें करने से मना करती है। तो मॉम कहती है मैं तो तुम्हारी और संज्ञान की मैरिज की वेट कर रही हूँ और फिर तुम्हारे बच्चों के साथ खेलना भी तो है। वही जियाकिंग भी आंटी के लिए परेशान हो रही थी। तभी संज्ञान उसे समझाता है कि अभी उनकी अर्लियर स्टेज है तो उनकी ज्यादा चांस है रिकवर होने का। और फिर जियाकिंग पूछती है कि आप ही जाओ की ऑनलाइन डेट हो ना। ये सुनकर वो शॉक्ड हो जाता है और पूछता है कि तुम्हें कैसे पता चला। वो माफी मांगते हुए बताती है कि जब मैं आपका फोन लेकर आ रही थी तभी जाओ ने आपको मैसेज किया था और मैंने गलती से उसे देख लिया। और फिर उस पर गुस्सा करता है कि आपने अभी तक जाजो को बताया क्यों नहीं, क्या आप उसकी फीलिंग्स के साथ प्ले कर रहे हो। वो मना करते हुए बताता है कि मुझे भी लास्ट बिजनेस ट्रिप में ही पता चला है और फिर मुझे वरीड होने लगा कि अगर उसे पता चलेगा कि उसकी ऑनलाइन डेट मैं हूँ तो पता नहीं वो कैसे रिएक्ट करेगी, इसलिए मैंने उसे नहीं बताया। और यहाँ पर ये पार्ट खत्म हो जाता है।